Hey guys, welcome back to my youtube channel तो आज हम इस वीडियो में जानने वाले है कि दुनिया का सबसे पहला टूटब्रस्ट कब इन्वेंट किया गया था और एक ऐसा कंट्री जो दोल्फिन को ट्रेंड करते है वार में यूज करने के लिए और ऐसे ही मज़दर फैक्ट जानने के लिए बने रहे है इस वीडियो में जब भी को एक नया बच्चा जनम ले थे तो उस बच्चे को अपने मा का पेट के बाहर की दुनिया मतलब इस दुनिया में एज्जाश्वने में तीन महीने का बर्त लगता है दुनिया में सबसे पहला केरोट यानि के गाजर एशियन ग्रीक्स के आदमी लोग ने उगाया था लेकिन क्या आपको पता है वो लोग गाजर खाने के लिए नहीं उगाते थे वो लोग गाजर को मेडिसीन सोच के उगाते थे Pack number 3, क्या आपको पता है, दुनिया का 13% कच्रा US में प्रोडूस होते हैं और इसके बावजित भी US इतना साफ सुत रहा है Pack number 4, लोग कहते हैं कि अपना जीप से खाने को टेस्ट किया जाता है लेकिन क्या आपको पता है, जब आपको एक खाना खाते हैं जब तक आपको जो मुगा जो सालायव होता है, वो उस खाने के साथ मीक्स नहीं हो जाता है तब तक उस खाने का टेस्ट आपको पता नहीं चलेगा Pack number 5, अगर 2050 तक कोई भी एक्शन नहीं लिया गया तब हमर जो समंदर है, उदर पे, समंदर पे जितना मचली होता है उससे कोई गुना ज़्यादा समंदर पे प्लास्टिक्स होगा Pack number 6, क्या आपको पता है, दुनिया का सबसे सेब जगा Netherland कहा जाता है, क्योंकि उदर का जो जेल होता है न उन जेल को फिलाप करने के लिए पाहर से क्रिमिनल को लाना परता है और उदर का क्रिमिनल रेट इतना कम है कि बहुत सारे जेल को बंद करना परा Pack number 7, हमर जो बोडी है, हमर जो बोडी का ग्रोध होता है वो एक नएक समय में जाके रूख जाता है लेकिन हमरे बोडी में ऐसे दो पार से जिसका ग्रोध कभी नहीं रूखता है नाक और एरलोब जो की कान के नीचे वाला हिस्सा होता है ग्रेविटी के बज़े से इन दोनों का ग्रोध होता है वो कभी नहीं रुखता है जब तक आप जिंदार रहेंगे तब तक इन लोग का ग्रोध होता है रहेगा पैक नमर एक ओस्टिश का जो आख होता है ना वो कुछ इतना छोटा सा होता है लेकिन उससे कमल की बाद यह है कि ओस्टिश का जो ब्रेन होता है वो ओस्टिश का आख से भी छोटा होता है यानि ओस्टिश का जो आख है उसका ब्रेन से भी ज़्यादा बादा होता है पैक नमर नाइन क्या आपको थग अब और गेम पता है जिसमें दोनों साइड में बहुत से लोग होता है और एक रसी को खीशते है आजकल दो दुबाय में वो गेम लैंड के साथ खेला जाता है लेकिन क्या आपको पता है 1900 से 1920 तक ये गेम ऑलमपिक गेम्स में भी था गर्मी के दिम में कोटन के कपरे पहननी के लिए बहुत ही जादा अच्छा होता है लेकिन क्या आपको पता है एक कोटन के शाट बनाना में लगभग 700 गैलन वाटर का इस्तिमाल किया जाता है यानि कि लगभग 2600 लीटर ओफ वाटर पैक नमर 11 क्या आपको पता है दुनिया क सबसे पहला टूटब्रस कब इन्वेंक किया गया था 1498 में दुनिया का सबसे पहला टूटब्रस इन्वेंट किया गया था अगर आपको वीडियो पसंद आ रहे तो वीडियो को एक लाइक कर दीजे और अगर आप मेरा चैनल पे नए है तो चैनल को सस्क्राब करना मात भूलिए पैटनावर त्विल्ड, मैं पहले का वीडियो में बताया था कि एक जो पियानो होता है वो तक्रीबें 20,000 अलग अलग पार्स का बनावा रहता है वो तो बहुत बरे होता है लेकिन एक छोटा सा वायलिन जो कि बहुत छोटा सा होता है वो वायलिन भी लगबक 70 अलग अलग पार्स का बनावा होता है हम लड़कों में से कोई को ऐसा होता है कि लड़की को पटाने के लिए अपना biceps muscles दिखाते हैं और इसे ही सेम कंगरूस के साथ भी होते हैं वो लोग भी अपना female कंगरूस को attract करने के लिए अपना biceps अपना muscles पोस्ट करके दिखाते हैं एना हमेजिंग क्या आपको लगते हैं डॉल्फिन्स इतना क्यूट सा दिखने वाला जानवार कभी वार भी कर सकते हैं लेकिन क्या आपको पता है यूएस एंड सोवेत उनियन एक ऐसा कंट्रिय है जो डॉल्फिन्स को ट्रेन करते हैं वार में इस्तेमाल करने के लिए पैकर 15 से लेकर 1765 कर एक मदर था जिसने 69 बेवीस को जनम दिया है अपके लिए मदर ने 69 बेवीस को जनम दिया है जिसमें से बहुत सरे ट्रिपल्स भी रहे और कोई कई बार तो चार-चार बच्चे भी एक साथ जनम दिया है फैक नवर 16 यह जो आप पिक्चर में देख रहे है यह आपको जान चीज है लेकिन क्या आपको पता है रोमेनिया में एक पत्थर है जिसको प्रोभेंड रोक कहते है वह पत्थर दिन बाद दिन गो भी होते है और मल्टिप्लै भी होते है यानि कि बच्चे भी देते है फैक नमर 18 आपने तो बहुत सरे मेट्रोइट्स का मूवी देख अंगे उलका विंड सबकमूवी देखोंगे एक पक्रोश्य है लेकिन आपने इसा कभी नेज दका लेकिन हरal 500 से ज़्यादा मेट्रोइट्स यानि कि उलका विंड हमारे आर्ड से टक्रोश्य है वह नीचे आती आते होते है ऌरे च्छोटा हो जाते कि अमारे धेन उसके त तब हो बिलिनेरी हो गए मुझे लगता है दुनिया का ओह ही एक ऐसा अदमी है जिसका सबना बॉनास के साथ पूरा हुआ आज का आखरी फैक्ट फैक्ट नमर 20 ये तो सब कोई पता है कि हम इंसानों के बॉड़ी में टोटल 206 हड़िया होता है लेकिन क्या आपको पता है जब एक बच्चा जनम लेता है तब उसका बॉड़ी में टोटल 300 हड़िया होता है और वो 5 साल के होते होते उसका बॉड़ी में बहुत सरा हड़िया होता है जो जो जोर के एक हड़िया बन जाता है